सब्सक्राइब कीजिए, लर्न बेसिक्स को और बैल ऐकन को दबाईए, कुछ नया सीखने के लिए तो फ्रेंट्स एक बाफ फिर साब का बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ विश्व तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Edge में किसी website का app कैसे बनाते है, desktop के लिए Microsoft Edge के उपर इससे पहले भी कई important topic में cover कर चुगा हूँ नीचे description में playlist का link दिया है, वहाँ से जाकर कि आप वीडियो देख सकते हैं तो जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, मैंने Microsoft Edge यहाँ open किया हुआ है और यहाँ पर मैंने Facebook search किया है, ठीक है अब हम Facebook का app create करेंगे desktop पर Microsoft Edge की सहयता से तो उसके लिए में क्या करना है, यह दिखी three dots दिख रहे हैं, आपको right hand side में इस पर click कर दिजे तो एक drop down open हो रहा है, इस drop down में यह देखिए यह रहा app का section जब cursor इस पर ले जाएंगे तो यहाँ पर दो चीज दिखा रही है, एक manage app दिखा रहा है और नीचे दिखे लिखा हुआ है install this site as an app ठीक है, बस इस पर click कर दिजे तो यह चोटा सा window आपके सामने open हो जाएगा अब यहाँ पर आप चाहें साब कोई नाम देना तो आप नाम दे सकते हैं तरवाइस facebook की रहने दीजे और simple install पर click करिए और यह जो page आपका है यह desktop पर, sorry यह जो website है facebook यह desktop पर as an app save हो चुकी, इसको यहाँ से cross करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ यह देखिए, यह app जैसा है यहाँ पर save हो का desktop पर